गुड मॉर्निंग दोस्तों। मोडाल्स वर्ब में आज हम पढ़ेंगे use of could have. Could have का यूज़ कहाँ पे हम करते हैं, तो क्या है नोट, ये एक रिवीजन चल रहा है और रिवीजन में हम कम टाइम में फटाफट चीज़ों को समझें तो बेटर रहता है, वरना भैया बहुत लंबी वीडियो बन जाती है और वीडियो लंबी बनाने का मतलब है आपका बोर होना इंग्लिश में। ठीक है, अब यूज ऑफ कुड हैव का कहाँ पे यूज़ करते हैं, ये नोट अगर हमें याद है ना, ये रूल याद है तो एग्जाम में काफ़ी एरर तो वैसे सोल्व हो जाते हैं यार, ध्यान रहता है बार बार पढ़ने से। जब पास्ट में काम को करने की क्षमता, पास्ट की बात कर रहे हैं, पास्ट एबिलिटी के बारे में दिखाएं और साथ साथ ये भी दिखाएं कि काम नहीं हुआ। एक तो पास्ट की कोई एबिलिटी दिखाएं और ऊपर से साथ साथ ये भी दिखाएं कि वो काम भी नहीं हुआ, तो वहाँ पे हम कुड हैव का यूज़ करते हैं। ठीक है, और कुड का यूज़ हम करते हैं past ability, show show past ability, और कैन की जगह हम कुड यूज़ करते हैं। कुड दिखाता है पास्ट एबिलिटी, कैन दिखाता है प्रेजेंट एबिलिटी। ये चीज़ें ध्यान रखना। ठीक है, ये रूल मैंने जो आप पीछे वाले वीडियो में आपको बताए हैं। और इसमें क्या बताया गया है, कुड हैव, ठीक है, ये डेफिनेशन है, ऊपर जो हिंदी है वो नीचे इंग्लिश फॉर्म में लिख रखा है। Could have is use for past ability while indicating that the action did not take place. जो हमारा एक्शन है वो कंप्लीट भी नहीं हुआ। For example, he could have killed you, चलो जी ठीक है, but he did not do, वो तुम्हें मार सकता था। मतलब क्या है, उसमें एबिलिटी थी पास्ट में उसको मारने की, लेकिन उसने नहीं किया, वो काम कंप्लीट तो नहीं हुआ ना, but he did not do, उसने काम वो चीज़ नहीं, उसने नहीं मारा। ठीक है, तो एक्शन कंप्लीट भी नहीं हुआ और पास्ट की एबिलिटी दिखा दी यहाँ पे। उसके बाद है example, if I had reached station on time I could have catch the, भी बोल देते हैं, ऐसे बोल लो, I could have catch the train. तो यहाँ पे क्या आएगा भैया, ये देखो कुड हैव यूज हुआ है तो ये पास्ट एबिलिटी दिखाएगा। कैच द ट्रेन मतलब क्या, if I had reach station on time, तो मतलब वो टाइम पे नहीं पूछा तभी ये बात कर रहा है। I could have catch the train, तो उसकी ट्रेन छूट गई होगी। ठीक है, तो मतलब क्या है, टास्क भी कंप्लीट नहीं हुआ और दूसरा क्या है, वो पास्ट एबिलिटी दिखा रहा है। I could have catch the train, वो मैं अगर टाइम पे पहुंच जाता तो मेरी एबिलिटी थी कि मैं ट्रेन को पकड़ लेता, भाई टाइम पे पहुंचेगा तो ट्रेन मिल ही जाएगी। तो यही था कुड हैव का यूज़। तो सिंपल सी बात जान लो, कैन की जगह कुड हम यूज़ करते हैं रिक्वेस्ट, पास्ट एबिलिटी शो करने के लिए कुड का यूज़ किया जाता है। ठीक है, पोलाइटली किसी से रिक्वेस्ट करने के लिए कुड का यूज़ करते हैं, और कुड हैव का यूज़ करते हैं पास्ट की एबिलिटी, लेकिन पास्ट का वो एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ, वहाँ पे हम कुड हैव का यूज़ करते हैं। आपको ये थोड़ी सी भी ठीक ठाक इन्फॉर्मेशन लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.